एक सेल्स रिप्रेजेंटेटिव कैसे मैनेजर बनेगा, इसके बारे में काफी सारी टेक्निक है, काफी सारी चीजें हैं जो कि मार्केट में चलती हैं। इस पर आपको ध्यान देने की जरूरत है। ये क्या-क्या चीजें होती हैं जिससे आप एक सेल्स रिप्रेजेंटेटिव से बहुत ही आसान और जल्दी तरीके से एक मैनेजर लेवल तक पहुँच सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ पर इसी तरह की आपको लेटेस्ट वीडियो देखने को मिलती है। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हजारों लाखों लोग सेल्स रिप्रेजेंटेटिव में ज्वाइन होते हैं एज ए फ्रेशर, और कुछ लोग उसमें दो तीन सालों बाद ही मैनेजर लेवल तक पहुँच जाते हैं। लेकिन ज्यादातर लोग 10 साल 15 साल तक उसी पोजीशन पर या सीनियर सेल्स रिप्रेजेंटेटिव बनकर रह जाते हैं। अब चाहे वो कई सारी कंपनी चेंज कर चुके हो, चाहे एक ही कंपनी में हो, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि सेल्स रिप्रेजेंटेटिव से मैनेजर बनने के दौरान काफी सारी प्रक्रियाएँ होती हैं, काफी सारी चीजें होती हैं जो हर आदमी को नहीं पता होती या हर आदमी मार्केट में ऑब्जर्व नहीं कर पाता। सेल्स रिप्रेजेंटेटिव पर जो भी लोग आते हैं उनको ये चीज पता होती है कि मुझे ये डिस्ट्रीब्यूटर मिला है, ये मार्केट करनी है, डेली की 40-50 काउंटर करने हैं, प्रोडक्टिव करनी है और महीने के लास्ट में अपना एक्सपेंस भेजना है, एक्सपेंस लेना है और सैलरी लेनी है, बस मेरा काम खत्म हो गया। मैंने बहुत सारे लोग देखे हैं मार्केट में आते हैं, अपना काम पूरा करते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर पॉइंट से अच्छा रिलेशन, रिटेलर से अच्छा रिलेशन और टाइम से अपने घर भी चले आते हैं, सारी चीजें करते हैं। लेकिन 10 साल 15 साल बाद भी अगर आप सेल्स रिप्रेजेंटेटिव में हैं, बस आपकी सैलरी पहले दस हजार रुपए थी, बारह हजार रुपए थी, अब अठारह हजार रुपए हो गई है, तो इसका मतलब यह है कि आप अभी सक्सेसफुल नहीं है, आपने सेल्स रिप्रेजेंटेटिव में रह के भी कुछ नहीं सीखा, सारे टारगेट अचीव करके भी कुछ नहीं सीखा। सेल्स रिप्रेजेंटेटिव का जो रोल होता है वो केवल सेल करना नहीं होता। एक्चुअल में इस पोजीशन का मतलब होता है कि आप एक मतलब पहली सीढ़ी पर चढ़ गए हैं, एक टॉप लेवल मैनेजर बनने की पहली सीढ़ी पर चढ़े हुए हैं। कहीं सीढ़ी खड़ी कर देते हैं ना पेड़ के सहारे या छत के सहारे, तो जब हम पहले सीढ़ी पहले पायदान पे चढ़ते हैं, फिर धीरे धीरे एक एक स्टेप करते हैं तो सबसे टॉप पे पहुँच जाते हैं। तो आप पहले पायदान पे आ चुके हैं, अब आपको सेल भी करनी है और नेक्स्ट पायदान के लिए कोशिश भी करनी है, उसके लिए जो भी चीजें जरूरी हैं वो भी चीजें इकट्ठी करनी है, चाहे वो ज्ञान हो, चाहे वो नॉलेज हो, स्किल्स हो, या दूसरे को देख के भी सीख सकते हैं। तो सेल्स रिप्रेजेंटेटिव में ये जज्बा बिल्कुल नहीं होता। उनका एक ही जज्बा होता है, किसी तरह से मेरी जॉब ना छूटे और हर साल मेरी जॉब पाँच सौ रुपए, हजार रुपए बढ़ जाए मोस्टली। तो ऐसे लोग दस पंद्रह साल हो जाते हैं तो उनकी सात आठ हजार सैलरी बढ़ चुकी होती है और वो वहीं पे रहते हैं, जबकि वो टारगेट भी पूरा करते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर रिलेशन भी अच्छा है और कस्टमर यानी रिटेलर्स होलसेलर रिलेशन भी अच्छा है। तो यहाँ पर वो क्या चीज मिस कर रहे हैं जो इतना साल हो जाता है और फिर भी वो मैनेजर नहीं बनते। और कुछ लोग दो साल, ढाई साल, तीन साल में ही सेल्स ऑफिसर या एएसएम बन जाते हैं। सेल्स ऑफिसर को दो पार्ट में बांट के रखिए। अगर आप सेल्स ऑफिसर हैं तो अपनी लाइफ को दो पार्ट में बांट के रखिए। पहले पार्ट में यह है कि कंपनी जिस लिए आपने ज्वाइन करी है और कंपनी निकाले नहीं, इसके लिए आप टारगेट पूरा करिए, सेल करके दे दीजिए कंपनी को। डिस्ट्रीब्यूटर रिलेशन इसके लिए जरूरी है, रिटेलर और होलसेलर रिलेशन जरूरी है। मार्केट में जो भी टाइम आपको बचता है, घर भागने की जल्दीबाजी बिल्कुल मत करिए। दूसरे पार्ट में वो चीजें आपको करनी है। पहली, अगर आपने ट्वेल्थ तक एजुकेशन कर रखी है, ग्रेजुएशन है, तो आप, अगर आपके पास ग्रेजुएशन है तो आप एक छोटा सा डिप्लोमा करने की कोशिश कीजिए। मैनेजमेंट का कोई भी छोटा सिक्स मंथ, एक साल का डिप्लोमा आप करने की कोशिश कीजिए, अगर एमबीए नहीं कर सकते हैं तो। अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो सबसे पहले डिस्टेंस मोड से ग्रेजुएशन करने की कोशिश कीजिए। ग्रेजुएशन आपको करनी ही करनी है, चाहे आप, आप, आप आपकी फैमिली भी है, पैसे भी कमा रहे हैं, लेकिन फिर भी। और साथ ही मार्केट में दूसरे जो टॉप लेवल के मैनेजर हैं या आपके जो मैनेजर है, वो मैनेजर कैसे बने, किस तरीके से वो काम करते हैं, इंटरव्यू में क्या बोलते हैं, किस तरीके से रिज्यूमे बनाते हैं, जो कि हर कोई आपको बताएगा नहीं, आपको ढूंढना होगा। आपको एक जासूस बन के मार्केट में ये चीजें तलाशनी होंगी। दूसरी कंपनी का आपके सहारे, आपके साथ वाली दुकान पे दूसरी कंपनी का जो मैनेजर खड़ा है, सेल्स ऑफिसर खड़ा है, सेल्स रिप्रेजेंटेटिव खड़ा है, उसको ऑब्जर्व कीजिए। ऑब्जर्व मतलब उसको देखिए कि वो क्या, कैसे कपड़े पहनता है, कैसे बोलता है, क्या चीजें हैं उसकी, आपसे क्या चीजें अलग है कि वो मैनेजर बना हुआ है, वो सेल्स ऑफिसर बना हुआ है, या बहुत जल्दी वो सेल्स ऑफिसर बन गया। ये सारी चीजें जब फाइंड आउट करेंगे और इन पर प्रैक्टिस करेंगे, मार्केट में रह के प्रैक्टिस करेंगे। जैसे कि पर्सनैलिटी डेवलपमेंट है, तो पर्सनैलिटी तो आपकी सैलरी चाहे कुछ भी ना हो तो भी आप कर सकते हैं। कपड़े आपको पहनने ही है, सही दिखना ही है, बाल में कंघी करनी ही है, साबुन तेल लगाना ही है, तो अपनी पर्सनैलिटी को सेल्स रिप्रेजेंटेटिव में भी ठीक करके चलिए, तो वहाँ पर्सनैलिटी आपकी ठीक हो रही है। कम्युनिकेशन, चाहे आप कोई भी लैंग्वेज बोलते हैं कि मार्केट में जो रियल लैंग्वेज होती है, जो ऑफिशियल लैंग्वेज होती है, उस लैंग्वेज में बात कीजिए।
देखिए, दुकानदार का, होलसेलर का, रिटेलर का और कंपनी वालों का आपके प्रति थोड़ा थोड़ा बदलाव आने लगेगा। ये आपको प्रैक्टिस करनी है। और जब ये दोनों चीज साथ में लेके चलेंगे तो ढाई साल, तीन साल में आप सेल्स ऑफिसर और मैनेजर बन सकते हैं। कोई भी ये बहुत कठिन काम नहीं है। अगर देखा जाए कि बेरोजगारी जितनी है उसके हिसाब से तो ये काम अगर शुरू में सोचेंगे इस वीडियो को देख के तो बहुत ही इंपॉसिबल लगेगा, लगेगा यार ये होगा ही नहीं, ये तो हो ही नहीं सकता। लेकिन जब आप धीरे धीरे आप एंड रिजल्ट को मत देखिए, डे बाय डे अपने में वो चीजें लाते रहिए, इंप्रूवमेंट करते रहिए। अब मैं एक छोटी सी बात बताऊं कि <clears throat> जो हमारा ट्रैवलिंग बैग होता है, ट्रैवलिंग बैग होता है, बहुत सारे सेल्स रिप्रेजेंटेटिव एक अच्छी क्वालिटी का ट्रैवलिंग बैग लेके चलते हैं। बैग पूरा अच्छी तरह रहता है, उसमें पानी की बोतल, सारी चीजें बढ़िया से रहती है, बैग दिखने में काफी प्रोफेशनल लगता है। और वहीं पर कई सेल्स रिप्रेजेंटेटिव बहुत ही बेकार तरीके का रंग बिरंगा बैग लेके चलते हैं, लूज रहता है, देखने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। उस बैग से उस सेल्स रिप्रेजेंटेटिव की पर्सनैलिटी पता चलती है। यह भी एक ट्रेनिंग का हिस्सा है कि आप किस तरह के गैजेट्स यूज करते हैं, किस तरह के बैग लेके चलते हैं। अगर साल में आपको दो बार बैग बदलना पड़े तो दो बार बदलिए। ढाई सौ रुपए, तीन सौ रुपए ऑनलाइन बैग मिल जाता है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का, और कम से कम छह महीने वो बैग बिल्कुल स्टफ रहता है, सही रहता है, चमकदार रहता है, उस तरह का। ढाई सौ, तीन सौ खर्च कीजिए, साल में आपको पांच सौ, छह सौ रुपए खर्च करने पड़े और दो बार अच्छा बैग आप ले सकते हैं। बैग आपका भले ना फटे, भले कुछ ना हो, उसको घर में किसी काम में ले लीजिए, या सिक्स मंथ इस बैग को ले जाइए और फिर मार्केट में सिक्स मंथ दूसरा बैग ले लीजिए। फिर अगर अच्छा लगे कि ये ठीक लग रहा है तो आगे भी यूज कर सकते हैं बदल बदल के। फेंक दीजिए। मेरे पास इतने कई सारे इतने बैग पड़े हुए हैं जो कि मैं किसी और काम में यूज करता हूं या यूज ही नहीं करता हूं, ऐसे ही पड़े हुए हैं, मेरे पास ही रखे हुए हैं। तो ये भी एक पर्सनैलिटी का हिस्सा है। इसीलिए बहुत सारे लोग कम समय में सेल्स रिप्रेजेंटेटिव से मैनेजर बन जाते हैं, और जब एक बार वो ये रफ्तार पकड़ लेते हैं तो फिर वो सीढ़ियों पर जल्दी जल्दी चढ़ने चढ़ते चले जाते हैं। आप भी बन सकते हैं। आपको बस यही चीजें ध्यान में रखनी है, अपनी पोस्ट से हटके आगे की जो पोस्ट आप पाना चाहते हैं उसके नजरिए से सोचिए, उसके नजरिए से आपको सोचना पड़ेगा, फिर बनेगी बात।